हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो? स्टार्ट करते हैं आज एक न्यू टॉपिक Quadrilaterals की Properties के बारे में जानने के लिए। तो सबसे पहले जो प्रॉपर्टी हमको पढ़नी है वो पढ़नी है पैरेललोग्राम के बारे में, और मोस्ट इंपोर्टेंट प्रॉपर्टी और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वाड्रिलेटरल है। अगर आपने इसके बारे में अच्छे से जान लिया तो समझो चैप्टर कंप्लीट आपका, क्योंकि जितनी भी हम इसके Quadrilaterals की हम पढ़ेंगे Properties वो सब इससे रिलेट करेंगे। तो इसको ध्यान से सुनना, बाकी सब आपका काम हो जाएगा। तो क्या लिखा है, पैरेललोग्राम क्या होता है? सबसे पहले हम जानते हैं पैरेललोग्राम क्या है। सबसे पहली बात, ये क्वाड्रिलेटरल है, मतलब चार साइड की क्लोज्ड फिगर है जो कि लाइन सेगमेंट से मिलकर बनी हुई है। A quadrilateral with each pair of opposite sides parallel. Quadrilateral एक ऐसी शेप है जिसकी अपोजिट साइड्स एक दूसरे के पैरेलल है। पैरेलल का मतलब होता है जो कभी भी नहीं मिलेंगी। अगर हम आगे इसको कितना भी लंबा खींच दे और पीछे ये कभी भी ज्वाइन नहीं करेंगे, उसको पैरेललोग्राम बोलेंगे। अब इसकी कुछ विशेषताएं होती हैं, कुछ इसकी Properties होती हैं। क्या? सबसे पहली property, opposite sides are equal. जो इसकी अपोजिट साइड्स होती हैं वो पैरेलल के साथ साथ इक्वल भी होती हैं। ये इसके इक्वल होगी और ये वाली इसके इक्वल होगी। मान लो अगर ये 10 सेंटीमीटर है तो ये भी 10 सेंटीमीटर होगी, और अगर ये 3 सेंटीमीटर है तो ये भी 3 centimetre. Opposite sides are equal and parallel. ये लर्न हो जाना चाहिए बिल्कुल आपको पैरेललोग्राम के बारे में कि अपोजिट साइड्स एक दूसरे के इक्वल और पैरेलल होती है। दूसरी, opposite angles are equal. Opposite angle भी इक्वल होते हैं, मतलब ये वाला एंगल ये वाला एंगल इस एंगल के बराबर होगा। इससे पहले मैं आपको एक छोटी सी बात बता दूं, आपने जो क्लास सेवंथ में पढ़ी थी, आपने पढ़ा था कुछ इस तरीके के, आपने सोच, आपने पढ़ाया होगा, आपने जिस भी टीचर से पढ़ा हो आपको बताया होगा एक ऑल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल के बारे में। वो कौन सा एंगल होता था? मान लो हमारा ये ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है, तो ऑल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल हम उसको बोलते थे, तो जेड बनाता था। ये एंगल 1 एंगल 2, हमारा एंगल 1 किसके बराबर होगा? एंगल 2 से। और मान लो एक डायगोनल ये वाली है हमारी, ये वाली, ये वाला, तो यहाँ पे जेड क्या बन रहा है? इस तरीके से जेड बना रहा है, ये वाला एंगल इस एंगल के इक्वल होगा। तो जेड बनाने वाले एंगल, एंगल इसका नाम लिख देता हूं 3 एंगल 4, एंगल 3 एंगल 4 के बराबर होगा, और इनको हम बोलते थे ऑल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल, और ये मेजर में सेम होते थे।
और जेड, इसकी पहचान दोबारा देखिए, ये इस तरीके से जेड बनाते हैं, जहां पर भी ये जेड बनता दिख रहा हो आपको, सीधा या उल्टा। एक ये वाले एंगल क्या होते हैं आपस में सेम, देख रहे हैं ना ये वाला, ये इसको ध्यान से देखो, जो, जो मैंने थोड़ा हाईलाइट किया है, जेड बना रहा है तो उसके ये वाले एंगल क्या होंगे इक्वल। और दूसरा ये जरूरी नहीं है कि जेड ऐसे भी है। अब आपका ये वाला देखिए, अगर मैं इस एंगल की बात करूं, ये वाला एंगल भी इसके बराबर होगा, क्योंकि ये इस तरह भी जेड का फॉर्मेशन कर रहा है। तो जहां पे भी पैरेललोग्राम में जेड बनेगा ऑल्टरनेटिव इंटीरियर सेम होते हैं, और हमने जाना अपोजिट एंगल भी क्या होते हैं एक दूसरे के इक्वल। मान लो अगर ये 70 डिग्री है तो ये भी कितना होगा 70 डिग्री। ये भी चीज आपको ध्यान से याद करनी है, अपोजिट एंगल्स आर इक्वल। तीसरी property, diagonal bisect one another, बहुत इंपॉर्टेंट। जो उसकी डायगोनल होती है एक दूसरे को बाइसेक्ट करती है। मान लो अगर ये पूरी की पूरी 10 सेंटीमीटर की है तो उसको ये दो इक्वल हिस्से में बांट देगी 5-5 में। मैंने एक एग्जांपल बोला है, जरूरी नहीं है 5-5 में बांटे, बस बात है कि डायगोनल जो होती है एक दूसरे को बाइसेक्ट करती है, मतलब आधे आधे हिस्से में डिवाइड करती है। अगर ये डायगोनल हमको 10 सेंटीमीटर दी है, 5 5 में हो जाएगी। ये वाली डायगोनल अगर हमारी 20 सेंटीमीटर की है तो एक दूसरे को 10 10 सेंटीमीटर में बाइसेक्ट कर देगी। इन तीन प्रॉपर्टी के अलावा एक चौथी प्रॉपर्टी, सबसे मेन प्रॉपर्टी होती है क्या, sum of adjacent, sum of adjacent angle is 180 degree, या फिर सप्लीमेंट भी बोल सकते हो आप, सप्लीमेंट एंगल, कि जो हमारे एडजेसेंट एंगल होते हैं, एडजेसेंट का मतलब होता है बराबर बराबर वाले पड़ोसी। अगर आपको हिंदी में इसका मतलब डिक्शनरी में सर्च करोगे तो एडजेसेंट मतलब साथ वाला, बिल्कुल बराबर वाला, उनका सम क्या होता है 180 डिग्री। साथ वाला मान लो ये एंगल डी है, ये एंगल डी है तो उसके बराबर में क्या है एंगल ए, और एंगल डी के बराबर में सी भी है, तो ए और डी, एंगल ए और अगर आप डी को प्लस करोगे तो सम क्या होगा हमारा इसका 180 डिग्री, या फिर एंगल डी के साथ तो सी भी है, एंगल डी और अगर एंगल सी को भी प्लस करके देखोगे तो 180 डिग्री ही होगा। मतलब कहने का जो एडजेसेंट एंगल होते हैं उनका सम 180 डिग्री होता है। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी फोर्थ, जो कि आपको इसमें लिखी हुई नहीं दिखी। तो ये चार प्रॉपर्टी हुई। पहली, opposite sides are equal and parallel, opposite angle are equal, diagonal bisect one another, and, and sum of adjacent angle is 180 degree. इन चार प्रॉपर्टी को बिल्कुल अपनी टिप्स पे रख लो कि जैसी पैरेललोग्राम का क्वेश्चन आए ये चारों प्रॉपर्टी आपके दिमाग में क्लिक करनी चाहिए। वो क्यों, अब आप समझोगे। अब हम पढ़ेंगे रोम्बस के बारे में। तो उसकी सबसे पहली प्रॉपर्टी देखो, all the properties of parallelogram. मतलब जितने भी आपने चार की चार प्रॉपर्टी पढ़ी थी पैरेललोग्राम में, वो सब इसमें कॉपी कर दो, वो तो है ही है। एडिशन में क्या है, diagonal are perpendicular, perpendicular to each other. जो इसके डायगोनल है वो एक दूसरे के लिए परपेंडिकुलर, मतलब 90 डिग्री पे एक दूसरे को कट करती हैं। भाई बाइसेक्ट तो करेंगे ही क्योंकि पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टीज फॉलो करता है, साथ में 90 डिग्री भी होगा, ये चीज याद रख लेना क्योंकि लिखा है diagonals are perpendicular to each other. तो ये हमने दो चीजों के बारे में प्रॉपर्टी पढ़ी, पैरेललोग्राम, रोम्बस। चलते हैं आगे।
नेक्स्ट है रेक्टेंगल। इसमें भी देखो ध्यान से क्या लिखा है, a parallelogram with a right angle. एक पैरेललोग्राम लेकिन जिसके हर एंगल क्या होते हैं, राइट, मतलब 90 90 डिग्री के होते हैं। असल में ये भी पैरेललोग्राम है, इसकी भी अपोजिट साइड से एक दूसरे के इक्वल और पैरेलल होती हैं। खास बात, all the properties of parallelogram, parallelogram की चारों के चार प्रॉपर्टी तो हैं, साथ में each of the angle is right angle, हर एक एंगल राइट एंगल है और डायगोनल आर इक्वल। अब एक चीज अल-, अलग है, डायगोनल बाई बाइसेक्ट तो करेंगे ही एक दूसरे को, दो हिस्सों में डिवाइड करेंगे। अगर ये 10 है तो 5 5 में तो डिवाइड करेंगे। खास बात, इसकी डायगोनल क्या है, एन एल, इसकी डायगोनल एक दूसरे के इक्वल होते हैं, ये क्या है, एम के, तो हमारी डायगोनल एन एल एम के के बराबर होगी। ये खास बात, इसमें थोड़ा सा चेंज आया है जो पैरेललोग्राम में नहीं था। तो हमारा रेक्टेंगल भी खत्म। चलते हैं काइट की तरफ। सबसे पहले जानेंगे काइट क्या बीमारी है। काइट क्या होती है, सिंपल बोले तो पतंग। आपको ये, आपको एक वो भी दिख रही होगी काइट की जैसी। A quadrilateral with exactly two pair of equal consecutive side. Kite एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल होता है जिसमें दो साइड्स इक्वल होती हैं, और साइड कौन सी, कॉन्जिक्यूटिव, मतलब लगातार। मान लो ये हमारी एडी है, ये वाली जो साइड है इसके बराबर में क्या है, ये, ये दोनों इक्वल इन मेजर हैं, और डीसी के बराबर में क्या है, बीसी, ये दोनों बराबर हैं। तो ऐसी साइड, ऐसे डायग्राम को हम काइट बोलते हैं। दूसरी बात, सबसे पहली property, the diagonals are perpendicular to one another. जो उसकी डायगोनल होती हैं एक दूसरे को ये परपेंडिकुलर ही कट करती है, मतलब 90 डिग्री पे कट करेंगे। खास बात, one of the diagonal bisect the other, और एक डायगोनल दूसरी डायगोनल को कट मतलब बराबर हिस्से में बांटेंगी। अगर ये डायगोनल पूरी 6 सेंटीमीटर की है तो 3 3 सेंटीमीटर में डिवाइड करेगी, ये पूरी 8 है तो 4 4 सेंटीमीटर में डिवाइड करेगी। दूसरी बात, इन द फिगर ये एम क्या होता है, ये, ये है मेजर ऑफ एंगल बी। इसका मतलब जो लिखा है ना एम एंगल बी, तो कुछ कंफ्यूज मत होना, इसका मतलब है मेजर ऑफ एंगल बी, मतलब एंगल बी की क्या वैल्यू है। लिखा है angle B is equal to angle D, जो बी है ये एंगल डी के बराबर होगा इस वाले एंगल के, और जो एंगल ए है वो कभी भी एंगल सी के बराबर नहीं होगा। डज नॉट लिखा है, ध्यान दो, डज नॉट मतलब बी तो डी के बराबर होगा बट ए सी के बराबर कभी नहीं होगा, जरूरी नहीं है ए और सी बराबर हो, मतलब एंगल बी एंगल डी के तो बराबर होगा पर यह जरूरी नहीं है कि एंगल ए हमेशा एंगल सी के बराबर हो। ये मेजर है, ये एम का मतलब क्या है, मेजर। तो बी और डी हमेशा इक्वल होंगे, ए और सी नहीं होंगे। तो यहाँ पे हमारा एक छोटा सा टॉपिक खत्म हो गया है, किसका, क्वाड्रिलेटरल की प्रॉपर्टी। लेकिन सबसे मेन बात, आपको पैरेललोग्राम को बिल्कुल टिप्स पे रख देना है, और इसी के साथ अब हम अपने एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे। और अब एक्सरसाइज में देखोगे हर क्वेश्चन में, हर क्वेश्चन में पैरेललोग्राम का जरूर फंडा आएगा। तो चलो मिलते हैं आगे। Thank you very much.